एक तरफ भाश्पर प्रत्याक्षी मन्जू शर्मा का प्रचार जोरो पर है और दूसरी तरफ आज प्रियंका गांधी की रैली में कुर्सियां खाली देखने को मिली है क्या कहना है आपका प्रताब सिंग घाचर एवास पहले से हार भी मान चुके है और आज कुर्सियां भी खाली देखने मिली और दूसरी तरफ आपका प्रचार जोरो पर चल रहा है क्या कहना है इस बार क्या दावा है कितने से जीतेंगे आठ लाग से जीत का आखड़ा बताया है क्या रिस्पॉंस मिलना है पूरे जैपुर में आप भूब लाग सारा जैपुर खुश है जैपुर में राजस्तान में जिस तरह से अशोग गेलोत की सरकार में महिलाओं की हालत थी और अब भाजपा ने महिला को टिकेट दिया है तो क्या लगता है उन हालतों में बड़ा परिवर्तन आएगा बिल्कुल करेंगे तो यह थी मंजू शर्मा जिनका कहना बड़ा परिवर्तन आएगा और आज यहाँ पर जिस तरह से सरीता मितल्म का स्वागत कर रही है आप देख सकते हैं आठ लाग से जीतने वादह है और यहाँ पर सुमण शर्मा जी है हमें क्या लगता है जंता बता रही है ना प्रूरा माहौल बडलावा और नारी शक्ति का वंदर जैपूर इस बार कर रही है और आठ लाग से बीपार जाए तो जहां जा रहे हैं वहां गजब का response मिल रहा है अठ लाग 15 लाग ऐसे चीजे सुनने को मिल रही है और यहां पर प्रियंका गांधी की रैली में खाली कुड़्सियां देखने को मिल रही थी साथ ही बात कर रहे हैं हम यहां पर सरीता मित्तल जी से भी जिन्होंने यहां पर सुआगत किया है क्या लगता है मेंठम आठ लाग की बात कर रही है बिक्कुल सारे कारे करता हूं में एक जोश है एक उमंग है और कॉंग्रेस वाले तो पहले ही अपनी हार मान चुके और वो बोल चुके हैं कि हमें जबर्दस्ती टिकेट दी गई है, कॉंग्रेस में कोई भी प्रत्यासी नहीं, कोई एलेक्शन लटने को तैयार ही नहीं है, वो चुनाव से विदान सभा की हार से इतने डर चुके हैं कि लोग सभा में वो रिस्क लेना ही नहीं चाहते हैं, लो हाँ पर तमाम सारे लोग कैमपेंड करते हुए नजर आ रहे हैं, जिससे साफ हो रहा है कि कहीं न कहीं भाजपा का जबर्दस्त माहूल है, कैमरा परसंट चेतन के साथ वरुन मंसाली प्राजस्तान समवाद के लिए